Scratch based app Pictoblox में ये शूटिंग गेम बनाना सीखते हैं। फ़ोन को लेफ़्ट राइट टिल्ट करने से कैनन मूव करेगी और Mobile Phone में on screen up arrow click करके बुलेट्स शूट होंगी। इस गेम में स्कोर भी होगा और लाइव्स भी होंगी। गेम को स्टेप बाय स्टेप बनाना सीखते हैं। अपने फ़ोन पर Pictoblox ऐप लॉन्च करके एक नया प्रोजेक्ट शुरू कीजिए। यहाँ पर जो ये डिफ़ॉल्ट स्प्राइट है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ और फिर हम एक नई स्प्राइट बनाएँगे जो हमारी कैनन की स्प्राइट है और इसको मैं पेंट कर रहा हूँ। इन दोनों रेक्टेंगल्स को सिलेक्ट करके मैं ग्रुप कर रहा हूँ और बहुत ज़रूरी है कि हम ये पूरी जो स्प्राइट हमारी है इसको हम यहाँ सेंटर से अलाइन करें, तभी जो बुलेट है वो ठीक हमारी कैनन से शूट होगी। फिर हम चाहते हैं कि जो हमारी ये कैनन स्प्राइट है, ये जब हम अपना फ़ोन टिल्ट करें तो लेफ़्ट या राइट मूव करे। ये करने के लिए हम यहाँ बॉटम लेफ़्ट में एक्सटेंशंस पे जाके मोबाइल सेंसर्स का एक्सटेंशन जो है इसको सिलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ से फिर हमारे को ये कमांड मिलती है जो डिटरमिन करती है हमारा phone tilt up down left या राइट है या नहीं। हम चाहते हैं कि कॉन्स्टेंटली जब हमारा फ़ोन लेफ़्ट की तरफ टिल्ट हो तो हमारी कैनन स्प्राइट लेफ़्ट की तरफ मूव करे। ये करने के लिए मैं इवेंट्स में जाके पहले व्हेन ग्रीन फ्लैग क्लिक ला रहा हूँ, फिर कंट्रोल में जाके फॉरएवर का ब्लॉक ला रहा हूँ और ये कंडीशन चेक करने के लिए कि फ़ोन टिल्टेड है कि नहीं, मैं कंट्रोल से ही इफ़ देन का ये स्टेटमेंट ला रहा हूँ। तो यहाँ हम स्टेटमेंट ये बना रहे हैं कि when green flag is clicked forever keep checking the condition if is the phone tilted left, and if this condition is true, which means कि फ़ोन हमारा लेफ़्ट की तरफ टिल्टेड है, तो हम चाहते हैं कि ये जो स्प्राइट है ये 10 steps to the left move करे। इसलिए हम यहाँ पर एक नेगेटिव 10 कर रहे हैं कि नेगेटिव 10 स्टेप्स ये मूव करे और इसको हम टेस्ट करके देख सकते हैं। जब मैं अपना फ़ोन लेफ़्ट टिल्ट कर रहा हूँ तो ये मेरी स्प्राइट लेफ़्ट की तरफ मूव हो रही है। आगे बढ़ने से पहले हम प्रोजेक्ट को सेव कर लेते हैं। तो मैं इसका नाम दे रहा हूँ शूटिंग गेम और हम अपनी स्प्राइट को कहीं ठीक से पोजीशन भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ स्टेज में स्प्राइट को यहाँ पोजीशन कर रहा हूँ और मैं जब अपनी स्प्राइट को मूव करता हूँ तो ये जो गो टू एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स हैं ये अपने आप अपडेट हो जाते हैं। तो आप जहाँ पर भी चाहते हैं कि ग्रीन फ्लैग क्लिक होने पर स्प्राइट हो वहाँ पर रख कर हम ये कमांड यहाँ ला रहे हैं कि when green flag is clicked this sprite should go to x twenty six y minus one hundred and fifty two.
अब हम नेक्स्ट चाहते हैं कि यही चीज़ अगर फ़ोन हमारा राइट की तरफ टिल्टेड हो तो हमारी स्प्राइट राइट की तरफ मूव करे। तो इसके लिए मैं मूव टेन स्टेप्स की कमांड ला रहा हूँ। उसके बाद मैं कंट्रोल में जाके यहाँ एक आ, और इफ़ कंडीशन ला रहा हूँ और हम जो हमने एक्सटेंशन यूज़ ऐड किया है मोबाइल सेंसर्स, वहाँ से ये कंडीशन ला रहा हूँ to check is the phone tilted right, and if this is true then the sprite should move ten steps to the right. अब मैं जब फ़ोन राइट टिल्ट कर रहा हूँ तो स्प्राइट राइट जा रही है और जब मैं लेफ़्ट टिल्ट कर रहा हूँ तो स्प्राइट लेफ़्ट जा रही है। अगर आपको लगता है ये कैनन बहुत बड़ी है तो हम यहाँ पर कैनन की स्प्राइट को एडिट करके यहाँ से हम इसका साइज़ जो है ये कम कर देते हैं। तो मे बी हम यहाँ सेवेंटी परसेंट कर देते हैं इसका साइज़। ये हमारी कैनन स्प्राइट तैयार हो गई है। नेक्स्ट हम एलियन की स्प्राइट लाते हैं, तो एलियन या एनिमी की स्प्राइट लाते हैं। इसके लिए मैं फिर स्प्राइट ऐड कर रहा हूँ और मैं जो स्प्राइट लाइब्रेरी है यहीं से मैं ये घोस्ट टू की स्प्राइट ला रहा हूँ। तो ये स्प्राइट हमारी एनिमी स्प्राइट है। हम चाहते हैं कि ये स्प्राइट कॉन्स्टेंटली जो हमारा स्टेज है उसके ऊपर यहाँ कहीं पर स्पॉन हो, यानी कि यहाँ कहीं अपीयर हो रैंडम में। तो x की वैल्यू हम चाहते हैं रैंडम हो, यहाँ कहीं भी टॉप में आए और उसके बाद ये स्प्राइट नीचे गिरनी शुरू हो जाए और जब ये स्प्राइट इस एज को छुएँ तो डिसअपियर हो जाए। ये करने के लिए हमारे को इस स्प्राइट के क्लोन्स बनाने पड़ेंगे। तो मैं इवेंट्स में जाके कह रहा हूँ when green flag is clicked, control में जाके हम स्क्रॉल डाउन करके मैं ये कमांड ला रहा हूँ कि फॉर एवर कंट्रोल से forever create a clone of myself. तो अब जब हम ग्रीन फ्लैग हमारा क्लिक होता है, फॉर एवर इसके क्लोन्स जो हैं वो क्रिएट होते जा रहे हैं, वो सेम पोजीशन पे क्रिएट हो रहे हैं। तो हम ये पोजीशन ठीक करना चाहते हैं। इसके लिए हम स्क्रॉल करके ये कमांड ला रहे हैं when I start as a clone. तो यहाँ हम चाहते हैं कि ये रैंडम में ऊपर कहीं स्पॉन हो। Scratch में एक्स एक्सेस की वैल्यू माइनस टू फोर्टी से लेकर प्लस टू फोर्टी तक जाती है। तो मैं कह रहा हूँ कि when I start as a clone go to X, और एक्स हम चाहते हैं anything, pick any random value between minus two forty to plus two forty. और हम यहाँ पर वाई की वैल्यू चाहते हैं कहीं जो हमारा स्टेज है उसके ऊपर कहीं स्पॉन हो। तो ये जो एक्स की जो वाई की वैल्यू है ये बीच में एक्स और वाई ज़ीरो ज़ीरो होते हैं, ऊपर ये 180 तक जाता है, नीचे माइनस वन एटी तक जाता है। तो हम यहाँ पर चाहते हैं कि ये मे बी अराउंड 120 यहाँ कहीं स्पॉन हो, तो या मे बी 110। तो मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि y की जो हमारी वैल्यू है वो हो 110। तो अब ये जो हमारी स्प्राइट है, एनिमी की स्प्राइट है या एलियन की स्प्राइट है, ये अपने आप टॉप रो में स्पॉन होती जाएगी, इसके क्लोन्स बनते जाएँगे। हम फिर नेक्स्ट चाहते हैं कि जब वो क्लोन बने तब वो क्लोन बनते ही नीचे की तरफ आना शुरू हो जाए। तो इसके लिए, और नीचे तब तक आता रहे जब तक कि वो इस एज पर नहीं आ जाता, और जब वो इस एज पर आए तब वो डिसअपियर हो जाए। तो स्प्राइट को नीचे ड्रॉप कराने के लिए हम कंट्रोल में जाके रिपीट अनटिल की कमांड ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि इस, इस स्प्राइट को कॉन्स्टेंटली नीचे की तरफ लाते जाओ, जिसके लिए हम हमारे को y की वैल्यू चेंज करनी है। तो हम यहाँ मोशन में जाके हम यहाँ ला रहे हैं change y by minus ten, और ये माइनस टेन हो, माइनस फाइव हो, माइनस ट्वेंटी हो, ये डिटरमिन करेगा कि कितनी स्पीड से स्प्राइट जो है वो नीचे गिर रही है और हमारा गेम कितना डिफ़िकल्ट है, वो इस वैल्यू को चेंज करके हम उस अपने गेम की डिग्री ऑफ डिफ़िकल्टी चेंज कर सकते हैं। मैं अभी माइनस टेन कर रहा हूँ, हम देख लेंगे अगर बहुत फास्ट है बहुत स्लो होगी तो हम ये स्पीड चेंज कर देंगे। और हम क्या चाहते हैं कि ये रिपीट कब तक होता रहे, जब तक कि ये स्प्राइट एज को ना टच हो। तो मैं सेंसिंग में जाके यहाँ से ला रहा हूँ रिपीट अनटिल टचिंग एज, और अगर एज को छुएं तो हम चाहते हैं कि ये, अ, स्प्राइट डिलीट हो जाए। तो मैं यहाँ कंट्रोल में जाके यहाँ से ला रहा हूँ डिलीट दिस क्लोन। हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो अब हमारी जो स्प्राइट्स हैं ये बहुत फास्ट आ रही हैं नीचे और बहुत फास्ट स्पॉन हो रही हैं, तो ये गेम तो ऑलमोस्ट हम, अ, खेल नहीं सकते हैं। तो ये चेंज करने के लिए मैं एक तो यहाँ पर जहाँ ये क्लोन क्रिएट हो रहा है इसमें मैं कंट्रोल में जाके यहाँ पर एक, अ, वेट डाल रहा हूँ कि मे बी दो स्प्राइट्स को स्पॉन होने के बीच में हम पॉइंट फाइव सेकेंड्स रुकना चाहते हैं। और दूसरा ये माइनस टेन बहुत फास्ट स्पीड है, तो हम इसको may be minus five try करके देख सकते हैं। तो ये अब जो इसकी फॉलिंग स्पीड है ये ठीक हो गई है। पर अभी प्रॉब्लम क्या है कि जो हमारी मेन जो, अ, ओरिजिनल स्प्राइट है वो, अ, हमारे को दिखाई दे रहा है और हम चाहते हैं कि ये हाइड हो जाए। तो इसके, इसको हाइड करने के लिए हम लुक्स में जाके मैं यहाँ से हाइड की कमांड ला रहा हूँ और जहाँ हम ये क्लोन बना रहे हैं वहाँ हम कह रहे हैं कि फॉर इस स्प्राइट को हम हाइड करा रहे हैं। तो अब ये जो पेरेंट स्प्राइट है ये यहाँ पर हाइड हो गई है। पर जब हमने इसको हाइड कर दिया तो फिर क्लोन्स भी हाइड हो गए हैं। तो अब हम चाहते हैं कि पेरेंट स्प्राइट तो, अ, हिडन रहे पर क्लोन्स जो हैं वो हमें दिखाई दें। तो हम कह रहे हैं when I start as a clone, go to some random value and then show. तो अब अगर मैं इसको चला रहा हूँ तो अब ये हमारे स्प्राइट्स, अ, एनिमी स्प्राइट जो है ये ठीक तरीके से नीचे गिर रहे हैं। नेक्स्ट हम चाहते हैं बुलेट स्प्राइट बनाना। तो अगेन बुलेट स्प्राइट के लिए मैं एक नई स्प्राइट क्रिएट कर रहा हूँ। आप लाइब्रेरी में जो बुलेट की स्प्राइट है उसको भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं अपनी स्प्राइट पेंट कर रहा हूँ।
ये बुलेट स्प्राइट बना रहा हूँ और अगेन ज़रूरी है कि ये हम इसको ठीक से सेंटर से अलाइन करें, वरना ये जब हम इसको अटैच करेंगे कैनन से तो वो ठीक अटैच नहीं होगी। तो अब हम बुलेट की स्प्राइट को प्रोग्राम करते हैं। हम चाहते क्या हैं कि जितनी बार हम जो Pictoblox में हमारे को ये ऑन स्क्रीन जॉयस्टिक टाइप के कंट्रोल्स मिलते हैं, तो हम चाहते हैं कि जितनी बार हम ये अप एरो की प्रेस करें उतनी बार बुलेट जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो और ऊपर की तरफ जाना शुरू कर दे। ये करने के लिए हमारे को बुलेट के भी क्लोन्स बनाने पड़ेंगे। तो मैं कंट्रोल में जाके यहाँ से कमांड ला रहा हूँ कि create a clone of myself, और हमारे को ये स्टार्ट एज अ क्लोन और डिलीट ये बाद में चाहिए होंगी, तो मैं इन्हें ड्रैग कर रहा हूँ इन कमांड्स को। और यहाँ पर हम क्या चाहते हैं कि जब अपर, अप एरो प्रेस हो तो मैं इवेंट्स में जाके यहाँ से इवेंट ब्लॉक ला रहा हूँ कि when up arrow key is pressed create a clone of myself, and then when I start as a clone हम चाहते हैं कि ये बुलेट ऊपर की तरफ जाए। अ, सबसे पहले तो ये बुलेट कैनन से अटैच हो जाए और फिर ऊपर की तरफ जाए। तो बुलेट को कैनन से अटैच करने के लिए हम मोशन में जाके यहाँ कह रहे हैं गो टू, और ये रैंडम पोजीशन का ड्रॉप डाउन मेन्यू दबा के मैं यहाँ से सिलेक्ट कर रहा हूँ ये sprite cannon. So go to the cannon and then हम चाहते हैं कि फॉरएवर ये ऊपर की तरफ जाए till it touches the top side of the stage. तो इसके लिए फिर मैं फॉरएवर ब्लॉक के अंदर रिपीट अंटिल कमांड ला रहा हूँ और रिपीट अंटिल सेंसिंग से जाके मैं ला रहा हूँ कि, uh, repeat until touching the edge, and फिर हम चाहते हैं कि जो y की वैल्यू है वो इंक्रीमेंट हो, वो बढ़ती जाए, क्योंकि वो y axis में हम बुलेट को ऊपर ले जाना चाहते हैं। इसके लिए मैं फिर यहाँ से ला रहा हूँ चेंज y बाय, हम 10 की वैल्यू डाल के देख लेते हैं कि ये ठीक चल रही है कि नहीं। तो ये हमारी बुलेट ठीक से फायर हो रही है। ये अभी हमारी दो प्रॉब्लम्स हैं, एक कि जब बुलेट एज को टच हो रही है तो ये क्लोन डिलीट नहीं हो रहा है, और दूसरा जो ओरिजिनल है उसको हमारे को हाइड करना है। तो ये दो चीज़ करने के लिए मैं यहाँ पर ये जो डिलीट की डिलीट दिस क्लोन है इसको मैं ये रिपीट अंटिल ब्लॉक के नीचे डाल रहा हूँ फॉर एवर ब्लॉक के अंदर, और फिर हम चाहते हैं कि ये वाली जो, अ, स्प्राइट है वो हाइड हो जाए। तो इसके लिए मैं लुक्स में जाके यहाँ से हाइड का ब्लॉक ला रहा हूँ, और क्योंकि हम पेरेंट को हाइड कर रहे हैं इसलिए हमारे को क्लोन को शो करना पड़ेगा। So go to cannon and show. तो अब ये लेफ़्ट राइट भी हमारी कैनन मूव हो रही है, हमारी बुलेट जो हैं वो भी शूट हो रही हैं, और अब हमारे को कोलिजन डिटेक्ट करना है कि हम चाहते हैं कि जब हमारी बुलेट एलियन को छुएँ तो एलियन जो है वो मर जाए। इसके लिए हम एलियन स्प्राइट में जाके यहाँ पर कोलिजन डिटेक्शन करना चाहते हैं। तो मैं एक और when I start as a clone block ला रहा हूँ। फॉर एवर कंडीशन चेक करना चाहते हैं कि आ, ये टच तो नहीं हुआ तो forever check the condition sensing में जाके हम कह रहे हैं टचिंग द बुलेट और यहाँ से फिर हम कंट्रोल से एक इफ़ देन कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं कि forever if touching bullet hide this clone. हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो हमारा ये गेम ठीक चल रहा है। नेक्स्ट हम इसको प्रॉपर गेम लाइक बनाने के लिए दो चीज़ें कर सकते हैं। एक, हम स्कोर ऐड कर सकते हैं कि जितनी बार हम किसी एलियन को मारें हमारा स्कोर इंक्रीमेंट हो जाए, और दूसरा हम लाइव्स की कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। अगर एलियन हमारी कैनन से टकरा जाए तो एक लाइफ लूज़ हो जाए, और मे बी हम प्लेयर को तीन लाइफ्स देना चाहते हैं। तो लाइव्स और स्कोर बनाने के लिए हमारे को वेरिएबल्स में जाके एक नया वेरिएबल बनाना है। तो पहले वेरिएबल का मैं नाम दे रहा हूँ स्कोर, और मैं यहाँ कह रहा हूँ डेटा टाइप नंबर है और for all sprites, so okay. और फिर मैं एक और वेरिएबल बना रहा हूँ जिसका मैं नाम दे रहा हूँ लाइव्स, और सेम डिफ़ॉल्ट छोड़ रहा हूँ मैं। तो अब हम क्या चाहते हैं कि जितनी बार आ, ये हम एलियन स्प्राइट की कोडिंग पर हैं और जितनी बार बुलेट जो है हमारी वो एलियन से टकराए उतनी बार स्कोर जो है वो इंक्रीमेंट हो जाए। तो मैं कह रहा हूँ कि जब हमारा गेम शुरू हो तो हम स्कोर को रीसेट करना चाहते हैं, जो भी पिछले गेम में जो भी स्कोर था हम उसको चेंज करना चाहते हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि when green flag is clicked set the score to zero, और फिर हम कह रहे हैं कि जितनी बार ये कोलिजन हो change the score by let's say one, और इसके बीच में हमारे को एक थोड़ी वेट डालनी पड़ेगी वरना इंस्टेंटली स्कोर बढ़ता जाएगा बहुत बार। वेट पॉइंट वन सेकेंड, ये हमारा स्कोर हो गया। और हम एक और कोलिजन यहाँ डिटेक्ट करना चाहते हैं कि अगर हमारा एलियन जो है वो कैनन को छू जाए तो हम चाहते हैं कि लाइव्स एक से कम हो जाए। ये करने के लिए मैं यहाँ से फिर से सेट लाइव्स नाम का वेरिएबल इसको मैं सेट कर रहा हूँ कि डिपेंडिंग ऑन आप कितनी लाइव्स प्लेयर को देना चाहते हैं, मैं यहाँ थ्री कह रहा हूँ। So set this variable call lives to three, और अगर ये कोलिजन डिटेक्ट हो जाए, यहाँ पर हमारे को एक और कंडीशन चेक करनी है इफ़ टचिंग द कैनन. तो इसके लिए मैं कंट्रोल में जाके एक और इफ़ स्टेटमेंट ला रहा हूँ और इसको मैं when I start as a clone forever condition के अंदर ही चेक कर रहा हूँ और फिर मैं सेंसिंग में जाके यहाँ से ला रहा हूँ if touching cannon change lives by minus one. हमारे को यहाँ पर भी एक वेट डालनी पड़ेगी कि change lives and then maybe wait for point five seconds, ताकि एक कोलिजन प्रॉपरली डिटेक्ट हो, एक बार में ही मल्टीपल लाइव्स ना चेंज हो जाएं, इसलिए हम यहाँ ये कर रहे हैं। और फिर हम एक यहाँ फाइनल कंडीशन चेक करना चाहते हैं कि अगर हमारा, अ, स्कोर लाइव्स जो हैं वो ज़ीरो हो जाए तो हम चाहते हैं कि गेम ख़त्म हो जाए। तो मैं एक और इफ़ कंडीशन ला रहा हूँ यहाँ पर, और फिर अब मैं यहाँ से, अ, ऑपरेटर्स में जाके ये इक्वालिटी ला रहा हूँ और वेरिएबल्स में जाके मैं कह रहा हूँ कि if this variable call lives becomes zero, यानी कि तीनों लाइव्स चली गई प्लेयर की, तब हम चाहते हैं कि हमारा गेम रुक जाए। तो मैं कंट्रोल में जाके यहाँ पर ला रहा हूँ स्टॉप ऑल। तो हम इस गेम को टेस्ट करके देख सकते हैं। तो जो हमारी, अ, लाइव्स हैं वो एक दो तीन ये ठीक काम कर रही हैं, पर जो हमारी फायरिंग है वो बहुत स्लो है। हम फायरिंग को ठीक करने के लिए हम बुलेट्स में जाते हैं। तो बुलेट्स में यहाँ पर हम कह रहे हैं कि जब हर बार हम एरो क्लिक कर रहे हैं तो क्लोन क्रिएट हो रहा है, फिर वो हाइड हो रहा है। ये ऐसा ना हो, ये इसके लिए हम ये हाइड अलग कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि जस्ट वन टाइम इसको हम हाइड करा देते हैं जो हमारी, अ, ओरिजिनल जो स्प्राइट है उसको। तो मैं इवेंट्स में जाके कह रहा हूँ कि when green flag is clicked simply hide, and then when arrow key is clicked create a clone of myself. तो अब हमारी फायरिंग की स्पीड जो है बुलेट्स की वो बढ़ गई है। अगर डिपेंडिंग अपॉन कि आप, अ, गेम क्या बनाना चाहते हो, आप, अ, बुलेट का साइज़ चेंज कर सकते हो, बुलेट छोटी कर सकते हो। और एक और जो प्रॉब्लम मुझे यहाँ नज़र आ रही है वो ये है कि जो हमारी स्प्राइट्स हैं वो कैनन के आगे हैं। इसके लिए मैं यहाँ कैनन स्प्राइट पर जाकर लुक्स में जाकर यहाँ से कमांड ला रहा हूँ go to the front layer. तो जो हमारी कैनन है वो फ्रंट लेयर पर आ गई है और एलियन की स्प्राइट्स हैं उसके पीछे जा रही हैं। अभी क्या हो रहा है कि जब बुलेट एलियन को मार भी दे रही है तो बुलेट डिसअपियर नहीं हो रही है, बुलेट कंटिन्यू कर रही है। तो इसको हम ठीक करते हैं। तो मैं एलियन स्प्राइट में हूँ और जहाँ हम कोलिजन डिटेक्ट कर रहे हैं हम वहाँ पर इवेंट्स में जाके एक मैसेज जो है वो ब्रॉडकास्ट करना चाहते हैं, लेट्स से मैसेज वन, और हम बुलेट पे जाके कह रहे हैं when I receive message one hide.
तो अब जैसे ही बुलेट हिट कर रही है एलियन को, एलियन भी मर रहा है और बुलेट भी डिसअपियर हो रही है। गेम अब ठीक काम कर रहा है, हम इसको थोड़ा और इम्प्रूव कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बुलेट और कैनन का साइज़ जो है वो कम कर रहा हूँ। मैं बैकग्राउंड में जाके बैकग्राउंड को एडिट कर रहा हूँ और यहाँ पर जो हमारा बैकड्रॉप है मैं उसका कलर बदल रहा हूँ। मैं इसका कलर टोटली ब्लैक करना चाहता हूँ ताकि हमारी सारी स्प्राइट्स वगैरह जो हैं वो ठीक से नज़र आ जाएं। एलियंस जहाँ पर मर रहे हैं वहाँ पर मैं एक साउंड इफ़ेक्ट ऐड कर रहा हूँ। इस तरीके से आप अपने Mobile Phone पर Pictoblox ऐप यूज़ करते हुए Scratch का ये शूटिंग गेम बना सकते हैं। I hope ये प्रोजेक्ट बनाना आप ट्राई करेंगे।